नमस्कार दोस्तों, M Par Itne M Kyun M हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है समाज के लिए, बहुत आईना दिखाने का काम करने की कोशिश करूंगा। पॉलिटिकल नहीं बनाऊंगा, है तो पूरा पॉलिटिकल, बट ये समाज का टेस्ट है। ये एम कौन है? एक तेज तर्रार हमारी महिला सांसद वेस्ट बंगाल की, और इतने एम कौन है ये वीडियो में आपको पता चल जाएगा। और एम फॉर मौन है, वो मौन है वो, और उस पर चेक किया जाएगा, बात करी जाएगी, आप लोग पार्टिसिपेट करना। एक महिला सांसद को बहुत ज़्यादा उनकी फ़ोटोग्राफ्स पर्सनल निकाली जा रही हैं और एक मुहिम चढ़ाई च-, स्टार्ट करी गई है, एम फॉर मुहिम स्टार्ट करी गई है उनके अगेंस्ट। तेज तर्रार नेता हैं, कोई सपोर्ट में मॉरली, एम फॉर मॉरली भी नहीं खड़ा है और ये समाज के पतन का दिख रहा है। पॉलिटिकल जो इशू है कि भाई पैसे लेके कुछ सवाल पूछे गए उसकी इन्वेस्टिगेशन करो, उस पर कोई चर्चा का विषय नहीं है। वो तो इल्ज़ाम लगाते रहते हैं, ये महिला सांसद भी लगाती हैं और आवाज़ करती हैं, वो तो पार फॉर द politics है, ठीक है। पर personal photographs, personal attack, shaming, ये समाज इसको इंजॉय करता दिख रहा है और सब फिंगर ऑन your lips हैं। लास्ट टाइम जब ये मौन की, एक और प्रधानमंत्री थे एम फॉर, आपको पता है, उनको भी ये मौन मौन का दिखाया गया था। पर अभी बहुत लोग एम फॉर मौन हैं, बहुत महिला सांसद, बहुत मंत्री, इनफैक्ट इनकी पार्टी की सबसे बड़ी लीडर वो भी M M M for what, वो भी देख रही है क्या हो रहा है। पॉलिटिशियन देख रहा है जनता किस तरफ है, सारे जिस तरफ जनता का रुझान बनेगा उस तरफ ही चीजें आगे आएंगी। That's why many people are not reacting. And अब इसको एक एमपी, जो पुरुष एमपी हैं, जिनकी एम फॉर एमबीए की डिग्री पे इनने फेक डिग्री का किया था, मिर्ची लगी लगी करके, वो छः महीने बाद कोई और इन महिला का एम फॉर मित्र लेकर आए जिनने कुछ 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 कराया, जो सुप्रीम कोर्ट के लॉयर हैं। ये पर्सनल राजनीति का इस लेवल पे आना, इतने लो ब्लोज होना बहुत खराब चीज़ है। स्पेशली नवरात्रे चल रहे हैं जहां नारी शक्ति को पूजा जाता है, देवी शक्ति को पूजा जाता है। समाज के अंदर अंदर से अब अगर एम फॉर मौन रहे हम सब समाज में, तो last time M for Mahabharat में जब द्रौपदी का चीरहरण हुआ था और सारे गुरु फिंगर ऑन लिप्स करके ऐसे देख रहे थे कि अब हम तो कुछ कर नहीं सकते।
तो उस टाइम श्री कृष्ण आगे थे, अब श्री कृष्ण किस रूप में आएंगे, किसको बनना है? हम ही श्री कृष्ण के सब आगे के वंशज हैं एक तरह से। तो अभी इस मॉडर्न 2023 में हम लोगों को खड़ा होना है इस इशू के लिए कि ये photograph business is not correct. बाकी तुम्हें अपनी politics में जो लिपा वो करना है वो सब करते हैं, सबको पता है, उसमें कोई वो नहीं कर रहा। उसमें किसी ने कुछ गलत भी किया है तो आप इन्वेस्टिगेशन करें, आप इंक्वायरी करें, आपके पास सब, जिनके पास तंत्र मंत्र सब कुछ है, सब करें। लेकिन अभी तक किसी ने उन फोटोग्राफ्स को बंद करने का, हटाने का, जो कि बहुत इजी होता है अगर एक बार किसी की तरफ से आ जाए, तंत्र की तरफ से आ जाए कि भाई ये हटाओ यार, ये सब ठीक नहीं है, इनफैक्ट और कुछ रिलीज कर दिया जाएगा, इसका सुगबुगाहट और ज़्यादा है। आप वो सोचो उस महिला पर क्या बीत रही होगी, वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, कोई ऐसे बेचारी महिला टाइप नहीं है, वो अपनी भी शेरनी का ही रूप रखती हैं, पर उनके साथ ये हो रहा है। ये कौन सा वुमेन रिजर्वेशन बिल कर दिया कर दिया, ये एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन है। कौन सी वुमेन politics में आएगी जब उसको इस तरह शेम करा जाएगा, उसका कुछ भी पर्सनल निकाल कर कौन आना चाहेगी? या आप सारी उस तरह की महिलाएं चाहती हैं ऐसे करके रोटी खा जी, एक्टिंग करके बता रहा हूं, सब सर्विएंट महिलाएं without brain of their own, जिनका मुंह एम फॉर मुंह नहीं खुलता। आप सारी ऐसी एम फॉर मुंह खुलने ना खुलने वाली, मौन रहने वाली ऐसी एम फॉर महिला लेना ला, लाना चाहते हैं पार्लियामेंट में, क्योंकि जो आके मुंह खोल रही है उसके साथ तो ये काम कर, कर रहे हो आप। एंड आप फोटोग्राफ्स लगा रहे हो, वो टिपिकल स्टीरियोटाइप बॉलीवुड में दिखाते थे ना, एक विलन टाइप, कि वो ऐसे सिगार पीता है, कुछ दारू पीता है, कुछ खाता है, आसपास फोटोग्राफ्स खिंचाता है, किस तरह करके, वो एम है। यहां से छोड़ा कि भी सवाल पूछने के लिए पैसे लिए गए हैं और ऐसा करके तो लोगों को लगा रही, और साथ में फोटो। तो यानी आप जज करवाना चाहते हैं पब्लिक को, पब्लिक जज करेगी हिंदुस्तान की, भारत की, india की, लेकिन जज करेगी जो ये फोटोग्राफ दिखा रहे हैं उनको, उस महिला को नहीं करेगी। This is the message. And आप लोगों को जो सुन रहे हैं व्यूअर्स, छोटा चैनल हो, कम मैसेज हो, मैसेज जाना चाहिए। बड़े बैलून की हवा निकालने के लिए इतनी सी सुई ही काफी है। ऐसे लगता है क्या होगा, इतना इतना इनकी आर्मी है, ट्रोल आर्मी है, पेड आर्मी है, IT cell है, फलाना धमकाना है, ठीक है, लेकिन वो तो पेड के लिए चल रहे हैं ना, एक एजेंडा के लिए चल रहे हैं। एम फॉर मोरालिटी के लिए अंदर से दिल की बात सुनो और इस चीज को as a countryman, as country की भाई ये बर्दाश्त नहीं होगा।
ये फोटो बिजनेस, ये शेमिंग बिजनेस, पर्सनल अटैक्स इस लेवल के, इतने लेवल के महिला के लिए। पुरुष के तो जब सेक्सुअल एलिगेशंस लगे हैरेसमेंट के, एमपी के, और बहुत स्टेटों में मिनिस्टर्स के भी लगते हैं, तब तो खड़े हो जाते हैं सब, विच इज विच उनको सपोर्ट करने के लिए। जब तक किसी के अगेंस्ट कुछ प्रूव नहीं हुआ, मैं भी किसी को दोषी नहीं ठहराता, लेकिन जब वहां तो इकोसिस्टम आप बड़े सपोर्ट का बना देते हो, यहां तो कुछ इस तरह का है ही नहीं। इस तरह का पर्सनल लाइफ पे कोई सेक्सुअल हैरेसमेंट वाला काम तो नहीं है ना। एक वो वाला बना रखा है, सवाल किसी ने पूछे थे लास्ट टाइम, पैसे लेके सवाल पूछे गए थे 2005-6 में वो कांड हुआ था, 10-11 एमपी मेरे ख्याल से बर्खास्त हुए थे। उसमें से एक बड़ी पार्टी का, जो बड़ी पार्टी है बी फॉर बड़ी पार्टी, उसके छः पाँच छः एमपी थे, बाकी दूसरी पार्टियों के भी दो एक दो एक करके सब पार्टियों के थे, ठीक है, लास्ट टाइम जब ये हुआ था। तो अगर वो प्रूव होता है तो उसको करो, अगर प्रूव होता है, नहीं प्रूव होता तो, क्योंकि अगर वो प्रूव होता और वहां प्रूफ होते एक्चुअल में, तो ये फोटोएं निकालने की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि वही काम कर जाता, प्रूफ लेके बैठे थे उसी से काम बन जाता। ये इंटिमिडेट करने की कोशिश है। इसका मतलब है जो महिलाएं इंडिपेंडेंट हैं, बोल्ड हैं, अपना माइंड रखती हैं, बोलती हैं, तो उनको ये ये फेस करना पड़ेगा भारत के अंदर। ये बहुत महिलाओं के, मैं इसको सेक्सुअल हैरेसमेंट की कैटेगरी में डालूंगा मेरे हिसाब से, आपके हिसाब से है या नहीं है एट वर्क प्लेस। अब वो है कि डायरेक्टली कुछ नहीं किया, वो फोटोएं कहीं से कहीं से निकाल दो, द वेरी फैक्ट आप उस पर कोई चेक नहीं रख रहे, और लोगों को लोग एम अपनी खुद की जो पार्टी है वो सपोर्ट में नहीं आ रही, क्योंकि वो भी देख रही है कि वोट बैंक politics किधर जा रही है। पॉलिटिशियन अपनी मर्जी से कुछ नहीं करता, वो जनता को देखता है। जनता के दो रिएक्शन हैं इसमें, एक रिएक्शन है हल्ला मचा के कि तुमने ऐसे कराए क्यों इस महिला के अगेंस्ट, और ऐसे करना गलत है और we will not tolerate this, एक ये अप्रोच हो सकती है। और एक अप्रोच हो सकती है, हाँ हाँ ये फोटो है, अच्छा उसके साथ हैं, इसके पुरुष किसी के साथ फोटो खिंचा ले प्राइवेट स्पेस में कोई इशू नहीं है, उसको तो ऐसा बोला जाता है कि पौरुष तत्व है, कुछ भी उसको वो इस तरह का बताया जाता है। पर्सनली महिला कुछ अपना किसी के साथ उठे बैठे, और आप फोटोग्राफ्स को देखो, पूरी फोटो शॉपिंग हो रखी है उनकी, वैसे ही दिख रहा है वो इतनी बड़ी टेबल पे जहां इतने लोग बैठे होते हैं, सेलेक्टिवली दो लोगों की ऐसे करके फोटो दिखाना ग्रुप में, ठीक है, वो बाकी लोग कौन थे उनको दिखाना ही नहीं, वो दिख रहा है, दिख रहा है। तो इंटेंशन क्या है? दृश्यम करके एक मूवी आई थी, उसमें भी तो कुछ ऐसे ही था ना, को वो थी फोटोग्राफ खींच ली और वो लड़की हैरेस हो रही थी, तेरी लीक कर दूंगी, तेरी लीक कर दूंगी, एंड उस टाइम ऐसा लगता था कि यार ये ऐसा, ये क्या, ये क्या है, इसको तो ऐसा बोलना मतलब लीक कर देगी, कर देगी, क्या हो गया। लेकिन अब देखो एक्चुअल में जब कोई एक्चुअल में इस तरह होता है तो किस तरह का मुद्दा बन जाता है, और समाज इसमें एकदम फिंगर ऑन लिप्स है, कोई ओपिनियन ही नहीं है। क्या आपकी ओपिनियन है इसमें किसी तरफ की भी?
प्लीज कमेंट सेक्शन में आप लिखें, जज किया जाएगा, जनता क्या कर रही है उसको पॉलिटिशियन जज कर रहा है कि किस तरफ तुम्हारा हल्ला किस तरफ मच रहा है। तो ये ट्विटरों पे, व्हाट्सएप पे, फॉरवर्डों पे और हर चीज़ पे ये खतरे में है, वो खतरे में, ये खतरे में। तो आज india में महिला की इज्जत खतरे में है और क्या फेलो इंडियंस इसके लिए खड़े होंगे? मैं बिल्कुल भी इसको पॉलिटिकल करके नहीं बनाना चाहता कि उसने क्या बोला, वहां क्या बोला, ये बोला। द्रौपदी ने बोल दिया दुर्योधन को कुछ, तो इसका मतलब चीरहरण अलाउड, वो धर्म हो गया। हंस के बोल दिया, ये बोल दिया, तुम्हारी डिग्री पे जो फेक डिग्री पे कुछ बोल दिया, तुम्हारा किसी के मिर्ची लग गई या जो भी लग गया सिस्टम पे, अब तुम्हें कोई एक्स फ्रेंड कहीं से मिल गया, उसने फोटो और ये सब दे दी, उसको अगेंस्ट एक्शन नहीं लिया जा रहा। साफ दिख रहा है क्या हो रहा है, पता होने के बाद भी। एक और एम फॉर, जो एम की बात करते हैं वो भी एम फॉर मौन है, एक स्टेट और एम फॉर एम फॉर दूसरा स्टेट है उस पर भी है। क्यों भाई, क्यों नहीं बोल सकते क्वाइटली, क्यों नहीं बोल सकते कि यार बंद करे, क्या बकवास हो रही है? अरे इलेक्शंस आ रहे हैं, सबको समझ में आता है, ये सब चीज़ें होती रहेंगी, जो जिसका जहाँ मुंह खुलता है उसका किसी तरह बंद करने की कोशिश करी जाएगी। politics में ऐसा होता है, बट एम फॉर मोरालिटी भी कुछ रखी जाएगी इस देश में, या सबका ज़मीर और ये सब सो चुके हैं, कोई मुंह नहीं ऐसे ऐसे करके खोलेगा। वहाँ जब पाकिस्तान की क्रिकेट टीम आती है अहमदाबाद में, तब तो बड़ा मुंह खुलता है, ओ, बड़ा मुंह खुलता है, है ना, हिम्मत आ जाती है, क्योंकि ग्यारह लोग हैं, आप सवा लाख लोग हैं, हिम्मत आ जाती है। वही हिम्मत वहां जाके दो ना, बंदूक लेके वहां भेज दो, वहां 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 बोल के दिखाओ। देश को आईना दिखा रहा हूं मैं, जरूरी है दिखाना कि जब mob mentality, M for mob mentality, आज सब कुछ एम से ही चल रहा है, एम फॉर मॉब मेंटेलिटी, ये मॉब की मेंटेलिटी है और ये जो इसमें रिजॉइस कर रहा है, आनंद ले रहा है पीड़ा में, वो कार्मिक अकाउंट अपना खोल रहा है आगे के लिए। ये मैं बताना चाहता हूं। नवरात्रे चल रहे हैं, ये टाइम बहुत अच्छा है, पायस टाइम है, शक्ति का टाइम है, दुर्गा की पूजा होती है, बाकी देवियों की पूजा होती है, आपको सब पता है क्या होता है। ये टाइम पे अगर ऐसा हो रहा है और अगर किसी का थोड़ा सा मुंह भी नहीं खुल रहा, जस्ट because आपकी लॉयल्टी है, हमारे लॉयल्टी है तो वोट दे देना, किसने मना किया? वोट की तो बात ही नहीं कर रहे, वोट थोड़ा इन्फ्लुएंस हो रही है यहाँ पे इस वीडियो से या इस बात से। बदतमीजी को बताया जा रहा है कि कॉल आउट किया जाएगा। और जो बाकी महिला एमपी हैं और सांसद जो हैं और मंत्री हैं, उनका मुंह क्यों नहीं खुल रहा?
तुम ये नहीं बोल सकते आके कि भी जो ये करना है करो, महिला के अगेंस्ट किया जा रहा है, बहुत गलत है और हम निंदा करते हैं इरिस्पेक्टिव ऑफ पार्टी। तभी बताया जा रहा है कि महिलाओं का कोई सशक्तिकरण नहीं है, महिलाओं में कोई दम नहीं है। जो बाकी महिलाएं, क्यों महिला महिला के साथ नहीं खड़ी तो तुम किसके साथ खड़े हो फिर? अपनी पार्टी के साथ खड़े हो तो यानी वो वो लैंप पोस्ट ही हो ना, लैंप पोस्ट लैंप पोस्ट खड़े कर दिए गए, उठा के पार्लियामेंट में डाल दिए, ना मुंह खुलता उनका, ना उनका जमीर जागता, ना उनसे बोला जाता, क्योंकि मंत्री पद चला जाएगा या अगली बार पार्टी टिकट नहीं देगी, तूने उसको सपोर्ट कैसे कर दिया? अरे सपोर्ट क्या, उसको सपोर्ट नहीं कर रहे, सारी नारियों को सपोर्ट कर रहे हैं। बहुत लड़कियां हैं जो ये सब देख रही हैं, क्योंकि ये काम कॉर्पोरेट के अंदर भी होते हैं, ये काम आपके जहां भी महिला नौकरी के लिए जा रही है, जहां वो कुछ बोल देती है या अपना पीस ऑफ माइंड दे देती है, इस तरह चुप कराने के तंत्र बने हुए हैं। क्या मैसेजिंग जा रही है, क्या मैसेजिंग जा रही है देश को कि एक महिला, और उसने और पर्सनल मोमेंट में कर, मेरे को तो समझ नहीं आ रहा करा क्या। पुराने किसी टाइम में अगर आप विदेश में हैं, आपने कुछ कपड़े कैसे पहने पहने तो उसमें क्या गलत है? और आज आप वो कपड़े पहन रहे हो पूरे अपने india के हिसाब से, जैसे वो कहते हैं when in Rome do as the Romans do and dress up as whatever they do, ऐसे ही होता है। कोई पुरानी फोटो कहीं से निकाल नुकुल के और उसमें कुछ फोटोशॉप शूप करके और ये करके क्या इंप्रेशन दिखाना चाह रहे हो? एम क्या है, एम क्या है इसमें? ये दिखाकर इसकी कैंपेन चलाने का क्या एम है? That we all need to discuss as a society and we must जज। जजमेंट के लिए तो निकाला है इनने कि अब सोसाइटी इसको हो करके जज करेगी, बाकी पता चल जाएगा। लोकसभा के चुनाव होंगे, दो तीन सिचुएशन हो सकती हैं मेरे हिसाब से। ये दो एमपीज इन्वॉल्व हैं, एक महिला एमपी है जो और एक वो पुरुष एमपी है। क्या पार्टी दोनों को टिकट देती है? क्योंकि हो सकता है कि जो पार्टी महिला जिस पार्टी से वही किसी कारण से घबरा कर इनको ना दे कि यार ये तो हमें तो वोट कम करेंगे, क्योंकि उनके नेता 10 बाय 10 फुट के कमरे में दो साड़ी चप्पल और वो वाला इमेज है, ठीक है, तो हो सकता है ये भी हो सकता है। दूसरा हो सकता है ये पुरुष जो हैं इनको टिकट ना मिले कि अरे तू क्यों ज़्यादा कर रहा था अपना, ऐसा हो सकता है, या इनको मिले, इनको शाबाशी मिले कि नहीं तूने बहुत अच्छा ग्रेट काम किया है तू और जीत। फिर जनता क्या डिसाइड करती है वो भी देखा जाएगा। हो सकता है दोनों को मिले, दोनों ही जीत जाएं, दोनों को मिले, एक जीत जाए एक हार जाए, या दोनों हार जाएं, वो दिखेगा कि जजमेंट क्या है। पर इतना ज़रूर है कि इस महिला को अगर टिकट नहीं मिला ना तो उस पार्टी ने नहीं दिया तो कोई और पार्टी दे देगी। और ये पुरुष जो है ना, मुझे नहीं लगता अगर इनको नहीं मिला तो इनका कोई भविष्य, ये भी एक बात बता रहा हूँ।
india में, भारत में असर्टिव महिलाएं जो पब्लिक स्पेस में आकर कुछ करना चाहती हैं कम हैं, उनको इस तरह तो मत दबाओ। कुछ अगर गलत कर रही हैं, गलत आपको लग रहा है तो देश में कानून है और प्रक्रिया है। ये कौन सा दबाने का तरीका हुआ कि हम तो जी फोटो डाल देंगे, ये देखो फोटो देख लो, ये फोटो में ऐसे देखो तो सही, और नीचे और सारे तुम्हारी जो महिला हैं जो ट्रोल बना रखी उन्हीं के थ्रू डाल डाल के कमेंट डाल रहे हैं और हैंड्स वॉश ऑफ कर दे रहे हैं कि हमें नहीं पता, ये हम ये तो नॉर्मल डल रही है, पब्लिक डल रही है, हम तो कुछ नहीं कर रहे, हम तो कुछ नहीं कर रहे। वो वही तो हुआ था ना जब द्रौपदी का चीरहरण हो रहा था तो जो सब चुप थे और आंख बंद करके बैठे थे वो यही कह रहे थे कि तो दुशासन कर रहा है, हम तो नहीं कर रहे। अरे वो जब गलत हो रहा है और उस गलत को आप देख रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे तो आप भी कल्पेबल हैं, आप भी कसूरवार हैं। मैं एज ए यूट्यूबर अपने इस वीडियो के माध्यम से इतना ही कर सकता हूं। मैंने अपनी तरफ से कोशिश करी, आप लोग जो सुन रहे हैं, देख रहे हैं, आप इसको शेयर करें। दस हजार करोड़ चीजें शेयर करते हैं, गुड मॉर्निंग मैसेजेस से लेके अभी हैप्पी नवरात्राज, हैप्पी दशहरा। जब हैप्पी नवरात्रा जब आप करते हैं तो नवरात्रा नारी शक्ति की तो पूजा है, या सिर्फ से ऊपर से ऐसे ही मंदिरों में जाने और बाकी जगह जाके ही पूजा करनी है? वो तो कर्मकांड है, करने चाहिए जिसको करने, बट ये असली टेस्ट है। असली नारी, असली नारी शक्ति, पूरा कंट्री बैठ के मतलब ऐसे मजे ले रहा है। अरे कोई तो कुछ तो बोलो, कुछ तो बोलो कि ये चीज ठीक नहीं हो रही है। बाकी कसूर किसी का है, किसी ने कुछ पब्लिक स्पेस में cash for question and all that, वो उसको कर लो इन्वेस्टिगेट। उसके लिए तो I think ये महिला एमपी भी बोल रही, कर लो उसका, उसके लिए कौन बोल रहा है? पब्लिक स्पेस में कुछ गलत किया गया है तो उसको, उसको करो। पर ये क्या है, ये क्या चीज हो रही है 2023 के अंदर? ये सबसे ज्यादा विचलित करने वाला कॉन्शियस को समाज का एक इशू आ गया है। और ये ऐसे इतनी जल्दी आप लोग इसको जाने मत दो, आप इसको पकड़ लो, बोलो हमने पार्टी का कोई लेना देना नहीं, politics का, ये महिला बोलो कुछ भी हो सकती थी, ये एमपी है, ये कॉर्पोरेट की एम्प्लॉय है, ये सरकारी अधिकारी है, नॉर्मल एक्ट्रेस है, कुछ भी हो, इससे हमें कोई लेना देना नहीं, महिला है, ये महिला है और महिला के लिए समाज खड़ा होगा अगर इसके अगेंस्ट कुछ करोगे तुम और इतनी बेहूदगी करोगे। और ये बेहूदगी करी जा रही है, और जो जो इस बेहूदगी पे मौन है, देश का चाहे वो कोई मर्जी हो, सबसे बड़ा नेता, सबसे छोटा नेता, बीच का नेता, चाहे आम पब्लिक, वो इसके अंदर भागीदार है। अपना कंट्रीब्यूशन करें, बोलो this nonsense will not be tolerated, don't do this nonsense. बाकी आपको जो नॉर्मल अपना खेल खेलना है खेलो, और अगर उसमें कुछ नहीं निकल कर आया तो law will take its own course. ठीक है कि भाई तुमने इल्जाम डाला था तो चलो कर लो प्रूफ, भाई गलत इल्जाम डालते हैं तो लॉ बताता है कि भाई किसके बेसिस पर डाला तूने, वो करो। वो छीटा खची हो रही है कि ये करप्शन है, ये है, वो है, ऐसे हो रखा है, ऐसे कर रखा है, इसने कर रखा है, तो वो तो उस पार्टी को कुछ डालना है इनके अगेंस्ट तो डालो, नहीं डाल सकते तो चुप रहो। पर अब ये वाला जो एंट्री है ये गलत है, ये वाला सिस्टम ही गलत है। आप लोगों का इस पे क्या विचार है ज़रूर बताइएगा। और इसको जोर लगा के मैं बार बार बोल रहा हूँ, नॉर्मली मैं वीडियोस को नहीं बोलता, इस वाले को आप डेफिनेटली शेयर करें ये, और कमेंट सेक्शन में दबा के लिखें कि कैसे है कि। और मैं जानता हूँ मेरा जो सब्सक्राइबर है और मेरा जो सुनने वाला है वो है इंटेलेक्चुअल थोड़ा, मुझे भेड़ चाल वाले ट्रोल वाले नहीं चाहिए यहाँ पे, तभी मैं इसको अपने कोर ऑडियंस के लिए डालता हूँ ताकि आप भी समझदारों को फॉरवर्ड करना, क्योंकि बाकी ये बड़ी इकट्ठी कर रखी है कि हम तो ऐसे कर देंगे वैसे कर देंगे, इसके अगेंस्ट है, जो हमारे अगेंस्ट है उसके अगेंस्ट तो हम किसी लेवल तक गिर सकते हैं। एक लेवल होता है, वो लेवल ब्रीच हुआ है, समाज का ब्रीच हुआ है, उसमें समाज के जो बुद्धिजीवी हैं और इंटेलेक्चुअल्स हैं उनका दायित्व है। जो ये मूर्ख लोग होते हैं ऑफकोर्स ये तो नहीं करेंगे, इनको तो मज़ा ही आता है सारे काम करने में, इनसे अपेक्षा भी नहीं करता। बट अगर आप एक थिंकिंग इंडिविजुअल हैं, एक नॉर्मल शरीफ इंसान है जो अपनी दिनचर्या आराम से जी रहा है, जो आके नॉर्मली कंटेंट देखता है, कंज्यूम करता है, आपको इस चीज़ को फैलाना है ट्विटर के माध्यम से, इसको व्हाट्सएप पे इसको कनेक्ट करके इस वीडियो को, और अपनी आवाज़ उठानी है। बिकॉज आज सोशल मीडिया के ज़माने में ऐसे ही कोई आके करके नहीं जा सकता। पहले कोई ज़बान नहीं थी किसी की, कोई कोई प्लेटफॉर्म नहीं था, अभी हम सबके पास प्लेटफॉर्म है। मैंने इस प्लेटफॉर्म पे अपना ये मुद्दा छेड़ के आप लोगों को पार्टिसिपेट करने के लिए एक अगेन प्लेटफॉर्म दिया है, तो प्लीज़ करो। And there are politicians who are very smart, they will, वो नब्ज़ ऐसे ही पकड़ी जाती है। आजकल कोई किसी के घर में जाके नहीं पूछता जर्नली क्या चीज़ ट्रेंड करती है। ट्रेंड में इनका ऐसा लिखा गया है हैशटैग इन महिला का नाम और उससे पहले हरामी, हरामी वर्ड यूज़ किया गया है और आगे इन महिला का नाम लिया गया है और वो ट्रेंड कर रहा है। आप बताओ ये ये क्या सही अच्छी चीज़ है देश के लिए? कोई किसी को बोलना नहीं चाहिए जस्ट बिकॉज आपको किसी कारण से वो पसंद नहीं है, फॉर वॉट एवर रीजंस, तो उनको सीधे होके टेक ऑन करो ना। ये ये वाली कौन सी एंट्री है आपकी? प्लीज़ शेयर करिएगा। Thank you very much.